इस वक्त पुरे देश में गर्मी कहड़ा रही है घर से बाहर कदम रखते ही लगता है जैसे कोई आपकी उपर आग बरसा रहा हो ऐसे में लोग दो पहर के वक्त तो घर से बाहर निकलने से कत्रा रहे हैं और निकले भी तो एसी गाड़ी में एसी के बिना गुजारा मुम्किन नहीं लगता लेकिन अभी एक ये तस्वीर देखिए यहां खौलते दूद से स्नान हो रहा है जी हां आपने सही सुना भी है और सही देखा भी है जहां प्रचंड गर्मी आस्मान से अंगारे बरसा रही है ऐसे में ये लोग 40 डिगरी सेल्स का है जहां का तापमान का पारा 40 डिगरी सेल्सेस को पार कर चुका है ऐसे में ये कोई आपको गर्म पानी से नहाने को कहे तो उसे आप क्या कहेंगे अब ज़रा ये तस्वीर देखिए मिट्टी के बरतनों में दूद को खौलाया जा रहा है ये दूद 40 डिगरी तापमान में मिट्टी के घड़े में खौलाया जा रहा है आपको जानकर हैरानी होगी कि ये दूद नहाने के लिए खौलाया जा रहा है अभी तो और भी हैरानी होने वाली है क्योंकि अब खौलते हुए दूद से स्नान करती तस्वीर आपके रोंग्टे खड़ी करने वाली है इससे भी जादा हैरानी तो तब होगी जब आपको पता चलेगा कि यह अनुष्ठान कहां हो रहा है अब इस तस्वीर को देखिए कैसे ये व्यक्ति खौलते हैं विद्वूद को अपने उपर डाल रहा है हम आप और देखने वाले लोगों के लिए भले ही ये तस्वीर रोंगटे खड़ी करने वाली होगी लेकिन करने वालों के लिए पूजा पधती है और ये पूजा किसी आदिवासी या ग्रामी शेत्र में नहीं हो रही ये अनुष्ठान राजज़ानी पटना के पोस्टल पाक में अवेजित किया गया है जिसे पटना जिले का सेंटर कहा जाता है दरसल ये आदिशक्ति की पूजा है देवी को खुश करने के लिए साधक खौलते दूद से स्नान करते हैं इसे कराहा की पूजा कहा जाता है काफी पुरानी है इस अनुष्ठान को कराने के लिए मा कमाख्या मंदिर के राकेश बाबा भी पहुचे जिनके सानेद में इस पूजा का आयूजन हुआ इस दोरान बड़ी संख्या में श्रधालू भी मौजूद रहे श्रधालू ने राकेश बाबा का प्रवचन सुना और पूजा में अगोलियों का गर्म दूद इस असनान का अनुष्ठान भी देखा। राकेश बाबा ने बताया कि काफी पुरानी पूजा पद्धती है जिसमें शक्ति की आराधना की जाती है। सबसे बड़ी मंत्र हमारा ये कि उडियस है कि जिस घर में बुढ़े बाब, मा, बाब, साथ सुतुर के गर सेवा हो रहा है उस घर में विपर्दूर होता रहेगा कष्ट नहीं आता रहे है। सबसे बढ़े हैं वह हमला करने वाले हैं हर सर्तान कोई भी धर्म हो लेकिन सब एक जैसे रहे हैं भाई चारा मिलके बने रहे हैं । यही मेरा धर्म है और सबसे बड़ा यही हमारा देश है कि यक्ता ही सबसे बरी अखंता है। सबी भगतों को मातारानी के किरपा मिले और सदेव देवी हर्दम सहाय इन पर लगी रहें। कोई भी दुख तकलीफ हो मातारानी उनका रच्छा करें। NBT Online की रपोर्ट